नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ होम्योपैथिक की B C twenty one tablet के बारे में, जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। इसका कुछ रेफ़र इस प्रकार का आता है। इसका यूज़ जो किया जाता है वो किया जाता है बच्चों के लिए। ये made in India, made in Germany tablet है। ये दो वेरिएशन में आती है, एक मेड इन इंडिया एंड एक मेड इन जर्मनी। ये मेरे पास जो है ये जर्मनी वाली टैबलेट है, ये थोड़ी महँगी आती है। आज मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ, जो कि 20 ग्राम में आती है। वीडियो चालू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। आइए अब बात कर लेते हैं B C twenty one tablet के बारे में या बी सी इक्कीस टैबलेट के बारे में, जो मेड इन इन जर्मनी है। ये बीस ग्राम में आती है, जिसकी प्राइस होती है, इसकी प्राइस होती है दो सौ रुपये। ये एक सौ अस्सी से एक सौ पिचासी रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। इसका यूज जो किया जाता है वो किया जाता है चिल्ड्रन के लिए, जैसे कि आपके बच्चों के दाढ़ दांत निकलते हैं, उसमें कैल्शियम की कमी आ जाती है, या आपके बच्चे के दाढ़ दांत निकलते हैं तो जब दर्द होता है बच्चों के दाढ़ दांतों में मसूड़े फूल जाते हैं, आपका बच्चा रात को रोता है या आपका बच्चा लैट्रिन पतली करने लगता है, उसके पेट में कीड़े हो जाते हैं, जिसके कारण बच्चों में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तो आप B C twenty one tablet का यूज कर सकते हैं। इसे लेने के लिए आपको किसी भी डॉक्टर के पर्चे या फार्मासिस्ट की सलाह की ज़रूरत नहीं होती है। यह प्योर होम्योपैथिक मेडिसिन होती है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। ये मेड इन इन जर्मनी जो है ये थोड़ी महँगी होती है, और जो मेड इन इंडिया आती है वो सौ एक सौ दस रुपये में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। इसकी डोज जो होती है वो होती है dose children two tablet four three daily, three time आप दो दो टैबलेट दे दे सकते हैं तीन तीन घंटे से, या जो भी आपका डॉक्टर बताए आप उसके आधार में भी उसी प्रकार उसे दे सकते हैं, या आप दो दो टैबलेट सुबह शाम भी दे सकते हैं आप अपने बच्चे को, और इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। अगर आप भी आप भी अपने बच्चों के दाढ़ दांत निकलने से परेशान हैं, जैसे कि आपके बच्चों के मसूड़ों में दर्द रहता है, बच्चों में कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिसके कारण आपका बच्चा रोता रहता है और दाढ़ दांतों में दिक्कत होती है, तो आप B C twenty one tablet का यूज कर सकते हैं। आप दो टैबलेट सुबह और दो शाम को दे सकते हैं। इन टैबलेटों के हाथ नहीं लगना चाहिए, आप इस ढकने से ही इन टैबलेटों को दे सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।